Hi students, so Vedic maths में ये हमारा 5th video है। मैंने इससे पहले Vedic Maths के चार video और कराए हैं जिसके अंदर मैंने स्क्वायर्स निकालने की ट्रिक सिखाई है और एक fractions का भी लास्ट video मैंने बनाया था, fractions को ऐड करना। तो fractions के अंदर एक और ट्रिक सीखते हैं आज स्टूडेंट्स। मैंने आपको लास्ट video में ऐसे क्वेश्चन कराए थे जिसमें हमें मिक्स्ड फ्रैक्शन को प्लस या माइनस करना है। कुछ इस तरह के क्वेश्चन जब आते थे कि आपको बहुत सारे मिक्स फ्रैक्शन दिए हुए हैं और इनको कैसे सॉल्व करना है, इस तरह के क्वेश्चन मैंने आपको कराए थे। अब ऐसा भी हो सकता है कि आपको जो fractions ऐड करने हैं वो एक तो पूरा इंटीजर हो और दूसरा जो है वो फ्रैक्शन की फॉर्म में हो, तब कैसे हम उनको ऐड या सब्ट्रैक्ट करते हैं। स्पेशली सब्ट्रैक्शन में बताता हूं पहले। सो मान लीजिए हमारे पास जो क्वेश्चन है वो है six minus two one by four, ऐसा क्वेश्चन जिसके अंदर एक तो आपका इंटीजर है और एक आपको फ्रैक्शन में दिया हुआ है। तो स्टूडेंट्स बहुत लंबा इसको करते हैं सॉल्व। कैसे करते हैं जनरली? सिक्स माइनस ये कितना हुआ, four into two eight plus one nine by four. चार को दो से गुणा किया और फिर एक जोड़ दिया, फोर टू ज़ा एट प्लस वन, चार दूनी आठ और एक नौ हो गया। अब इसको आगे सॉल्व करने के लिए हम इनका एलसीएम लेते हैं, लघुत्तम, तो एक और चार का चार आ गया। तो चार से वन जो है फोर पे कैंसिल होगा, four into six twenty four, four से फोर वन पे कैंसिल हो गया, वन इंटू नाइन हो गया नाइन। तो ये आपके पास आ गया स्टूडेंट्स फिफ्टीन बाई फोर। तो अगर आप इसको सॉल्व करेंगे फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व पे जाता है, रिमेनिंग बच गया है थ्री और डिवाइड हम कर रहे थे फोर से, चार तीन बारह और तीन बच गया है। ऐसे हम इसको लिख के ये हमें ऑप्शन में इसका आंसर ऐसे मिलेगा। तो देखा आपने ये कितना लंबा हो गया सॉल्व करना। आइए इसका ट्रिक समझते हैं कि जब भी ऐसे क्वेश्चन करने हो कि six minus two one by four करना है तो इसका आंसर ये डायरेक्टली कैसे लिखें स्टूडेंट्स। तो क्या करिएगा, देखिए सिक्स को हम लिख सकते हैं फाइव प्लस वन, एक हम अलग ले लेते हैं, बाकी कितना बच गया है फाइव। और ये जो एक है इसको हम लिखते हैं फाइव प्लस जो वन था, वन को हम लिख लेते हैं। यहाँ पे जो डिवाइड हम जिससे कर रहे हैं फोर से कर रहे हैं ना, तो हम इसको फोर बाय फोर लिख लेते हैं, क्योंकि वन को हम फोर बाय फोर लिखेंगे तो वो कैंसिल होके वन आएगा। तो हमारा काम क्या है, सिक्स में से एक कम कर देंगे फाइव और वन को लिखेंगे फोर बाय फोर और माइनस करेंगे टू वन बाय फोर। तो ये आपका लास्ट video में मैंने आपको जो बताया था वैसा टाइप बन जाएगा कि ये fractions को आपने जब भी सॉल्व करना हो तो ये आगे वाले इंटीजर्स आपने अलग सॉल्व करने हैं। तो फाइव माइनस टू कितना हो गया थ्री, प्लस ये जो है four by four minus one by four अगर आप अलग से सॉल्व करेंगे तो ये बड़ा सिंपल हो जाएगा, क्योंकि इनका बेस सेम है तो इनको सीधा ही माइनस कर सकते हैं। तो ये हो जाएगा, नीचे तो फोर है, ऊपर क्या हो गया फोर माइनस वन यानी कि थ्री। तो आपने देखा क्या आंसर आ गया आपका थ्री प्लस थ्री बाई फोर, उसको इकट्ठा करके लिख देते हैं तो ये आपका आंसर आ गया three three by four. I hope आपको समझ में आया कि ये आप जो नॉर्मल मेथड करते थे ये आपको इसके अंदर नहीं करना है।
सो, मान लीजिए आपके पास क्वेश्चन आ जाता है 72 माइनस सिक्सटी फाइव फाइव by seven तो आप क्या करेंगे स्टूडेंट, इसमें से एक कम करेंगे पहले 71 बच गया 1 और डिवाइड किससे कर रहे हैं हम यहाँ पे 7 से ना, तो हम 1 को लिखेंगे 7 बाय 7 ताकि हमें माइनस करना इजी हो जाए। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। अब 71 में से 65 माइनस कर दीजिए तो ये हो गया आपके पास 6 और 7 बाई 7 में से 5 बाई 7 माइनस करेंगे तो 2 बाई 7 आ जाएगा। देखा आपने स्टूडेंट कितना जल्दी इसका आंसर आ गया। अगर आप इसको पुराने तरीके से नॉर्मली पूरा सॉल्व करते तो बहुत टाइम लेने वाला था, राइट। सो स्टूडेंट अब आपको इसका आंसर बताना है कि अगर आप 93 में से 89 7 बाई 8 को माइनस कर देंगे तो आपके पास क्या आंसर आएगा, ये आपको कमेंट में बताना है। ये बहुत छोटी छोटी चीजें हैं स्टूडेंट जो एग्जाम में आपका टाइम बचाती हैं। स्टूडेंट हमारे पास IBPS, PO, क्लर्क और भी बहुत सारे एग्जाम्स के लिए हमारे पास ऑनलाइन कोर्स अवेलेबल है, प्लीज आप इनका डेमो चेक कर सकते हैं। एंड स्टूडेंट हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, जिस पे बहुत सारी चीजें, बहुत सारी वीडियोस हम डेली अपलोड कर रहे हैं। सो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आप कोई भी वीडियो मिस ना करें। Thank you.